आज हम बात करेंगे Fish oil को लेकर के, जिसमें हम जानेंगे Fish oil की dose, uses, मार्केट रेट और Side effect. तो Fish oil क्यों इतना ज़्यादा पॉपुलर है इंडिया और इंडिया के बाहर? तो पहली चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, Fish oil जो है अच्छा होता है ब्रेन और हार्ट के लिए। अभी बात आती है Fish oil कौन सी मछली से मिलता है और कौन से वो सोर्सेस है जहाँ से आपको Fish oil मिल सकता है। तो Fish oil आता है बहुत, मतलब fish oil comes from many types of fish. It means कि Fish oil काफ़ी सारी मछलियों से आता है। एक्चुअली Fish oil में इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, वो होती है fatty sorry omega three. Omega three मतलब दो ओमेगा थ्री, एक ईपीए एक होता है डीएचए। अब ईपीए की फुल फॉर्म की हम बात करते हैं तो ईपीए की फुल फॉर्म होती है इकाई पेंटोइक और डीएचए की फुल फॉर्म होती है डोकोसा हेक्सानोइक एसिड। ठीक है, अब हमने ऊपर आपको बताया कि ये वेरियस टाइप ऑफ फिश में होता है। अब हम उन फिश के नाम की बातें करेंगे। तो पहले नंबर पर आती है टूना, सेकंड नंबर पर आती है सैलेमन। तो पहले नंबर की जो फिश है, आ, मतलब पहले नंबर की जो मछली है वो है टूना, सेकंड नंबर की है सैलेमन, थर्ड नंबर की है मैकरेल, फोर्थ नंबर की है हेरिंग। एक इम्पोर्टेंट चीज है इसमें, वो ये है कि ये जो मछलियां हैं ये सारी आपको डीप सी मतलब गहरे समुद्र में ये मिलती हैं। जो आप नॉर्मल मछलियां खाते हैं उनमें उतना रिच अमाउंट में नहीं होता है ऑयल, एक्चुअली इनमें बहुत ज़्यादा होता है। यही एक मेन रीजन है कि आपको Fish oil काफ़ी कॉस्टली मिलता है। अभी हम बात कर लेते हैं और दूसरे कौन से वो सोर्स है जहाँ से आपको ओमेगा थ्री इजीली मिल जाता है। मतलब अगर आप वेजिटेरियन हैं, क्योंकि ये तो नॉन वेज में आ जाती हैं, अगर आप वेजिटेरियन हैं तो वो कौन से दूसरे सोर्सेस हैं जिनसे आपको फिश मतलब ओमेगा थ्री मिल जाता है। पहले नंबर पर सिया सीड, सेकंड नंबर पर आता है हेम्प सीड। अब हेम्प सीड सीड होता क्या है? धतूरे के बीज। थर्ड नंबर पे आता है सोयाबीन, फोर नंबर पे आता है पालक, सिक्स नंबर पे आता है एग।
एग मतलब एग दो तरीके का आते हैं, एक फार्म वाले होते हैं और एक वो होते हैं। तो यहाँ पे हम एग की जो बात कर रहे हैं वो फार्मी एग की एग की हम बात कर रहे हैं। एट नंबर पे मतलब ग्राउंड नट, मूंगफली का तेल या मूंगफलियाँ, मूंगफली में भी एक्चुअली ओमेगा थ्री अच्छा होता है। और मस्टर्ड मतलब सरसों में भी आपको ओमेगा थ्री अच्छी मात्रा में मिल जाएगा। चलिए अभी हम इसकी बात कर लेते हैं dose की और पैकेजिंग की। तो हमने Fish oil की बात की, अब Fish oil आपको कैप्सूल की फॉर्म में भी मिल सकता है। अब कैप्सूल की फॉर्म में अगर आपको मिल सकता है तो कितने कैप्सूल की डब्बी आती है? तो एक डब्बी में आते हैं साठ से नब्बे कैप्सूल, मतलब sixty to ninety capsule पर बोतल dose की। तो देखिए hundred M G for women और fifteen M G for man oil की हम बात कर रहे थे। अभी हम बात करते हैं कैप्सूल dose की। तो देखिए dose सेम रहेगी, बस थोड़ा सा होता क्या है कैप्सूल में आ, मतलब फॉर्म चेंज हो जाती है। इसको ऑयल को कैप्सूल में फिल कर लेते हैं, सॉफ्ट जेल कैप्सूल में ये फिल हो सकता है। ये भी मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, सॉफ्ट जेल कैप्सूल मतलब आ, मैं आपको इस पर ये आपको जो दिख रहा है ये सॉफ्ट जेल कैप्सूल होता है, ठीक है। तो एक डब्बी आती है सॉफ्ट, अब इसकी पैकिंग की बात करते हैं क्योंकि पैकिंग में आते हैं साठ से नब्बे कैप्सूल की पैकिंग आती है, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं मार्केट रेट, कैप्सूल और ऑयल का मार्केट रेट है कितना, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो हम मार्केट रेट की बात करते हैं, 800 से स्टार्ट होता है कैप्सूल, 800 से लेके 1500, 2000। ये होता क्या है, कंपनी कंपनी का मतलब फ़र्क होता है, हर ब्रांड का एक अपना प्राइस होता है। तो आप कंसीडर कर सकते हैं कि 800 से स्टार्ट होगा, 60 से 90 कैप्सूल। और अगर हम ऑयल की बात करें तो 700 मतलब 700 से स्टार्टिंग होता है ऑयल। इसकी यूजेस की, तो Fish oil की यूजेस क्या क्या है। तो पहला जो बहुत ज़्यादा यूज़ में आता है वो होता है रिड्यूस ट्राई ट्राईग्लाइसराइड, मतलब रिड्यूस ट्राई ट्राईग्लाइसराइड हमने यूज़ किया है। इसका मतलब क्या होता है, देखिए high level of fats called triglyceride in the blood, triglyceride in the blood. अब ये आप जब जैसे आप अपना कोलेस्ट्रॉल चेक कराते हैं तो उसमें ये आपको दिख जाएगा, ठीक है। Second use lower cholesterol, sorry second use reduce blood pressure, third use mental health condition जैसे डिप्रेशन। और अगर मैं एथलीट की बात करूं तो एथलीट सबसे ज़्यादा इसको यूज़ करते हैं हेल्थी स्किन के लिए। एक्चुअली ये एंटी एजिंग का काम भी करता है।
सिक्स यूज़ की हम बात करते हैं तो reduce liver fat. Seventh use की हम बात करते हैं तो इम्प्रूव बोन हेल्थ। मतलब आप अगर एथलीट हैं तो एथलीट को क्या होता है ना, मतलब एथलीट का नहीं, मतलब कोई भी इंसान हो उसके लिए क्या होता है, और अगर वो ज़्यादा हार्ड वर्क करता है तो बोन में मतलब बोन में थोड़ा दिक्कत आ जाती है, तो ये उसको भी इम्प्रूव करता है। चलिए, और एक लास्ट एंड लास्ट यूज़ की हम बात कर लेते हैं, लोअर कोलेस्ट्रॉल, मतलब कोलेस्ट्रॉल को लो करने में भी ये काम करता है। चलिए अभी हम बात कर लेते हैं Side effect. तो Fish oil के अपने Side effect होते हैं। तो अगर आप Fish oil यूज़ करते हैं तो आपको बैड ब्रीथ, मतलब गंदी सांस, गंदी सांस क्या आप अगर जैसे बात करते हैं तो आपके मुंह से मतलब एक अलग सी वो आएगी स्मेल ना, rashes, nausea, diarrhoea, heartburn, loose stool, nose blast, nose bleed मतलब नाक से खून आना, इंसो इंसोमिया, अपसेट स्टोमक, ये सभी इसके Side effect थे। तो I hope कि आपको ये टोटली समझ आया होगा। Thank you so much.